कर्पी प्रखंड के खजरी पंचायत के केश्वर जीघा गाव अंतरगत बिजली की समस्या से ग्रामी जूझ रहे थे यहाँ पे एक साल से पॉल खाड़ा करके छोड़ दिया गया था और यहाँ पे बिजली नहीं लग पाई थी इसे तो बिजली नहीं से बहुत परशाने जहने पढ़ती है हमारे गाहा को हमारे बच्चे को पढ़ने लेकिने बहुत सा दिकत होता है किस तरह का दिकत होता है पढ़ने में बच्चों को उन्हें रातों में कम रोशनी में पढ़ने में दिकत होती है उसकी आँका पढ़ा पढ़ता है अगर लाइट होती तो पढ़ने में उनको विवास्ता अच्छा होता इतने भी नूजपेपर आते हैं कि भी विगरा नहीं है उसमें उनका मनवंजन हो या किसी तरह का जनकारी नहीं मिल पाता है हमारे गांट बच्चा को हमने बहुत सम्प्राइस किया डेम ओफिस में गए वहां अप्लिकेशन दिये हमारे विधायक के सब्देव कुस बहां उसे अप्लिकेशन के लिखवा करके दिये वहां पे इसका प्रोसेस मतब हुआ लेकिन फिर उसमें कोई आगे हमने इस समस्या के बदलाव के लिए यहां के गरामीनों से सबसे पहले बात किया और एक अप्लिकेशन लिखाया अप्लिकेशन लिखाने के बाद बिजली विभाग में जा करके वहां के जैन वसीन जी और निशांस जी से इस समस्या को आउगत कराया उसके बाद बिजली व किस टाइब से पब्लीक वहां जड़ीवी में या मतलब लाइप अपने तरफ से हंडेट परसेंट दे तो नहीं सेके लेकिन ट्राइट परसेंट अल्टिमेटली वहां इलेक्रिसिटी थी विडियो बनाया जो दिखाया गया विडियो के बाद में कुछ मैंनों के बाद में हम इसमें खास तोर से ग्रामीनों का सभीआग सबसे जादे रहा ग्रामीन अगर कोई भी स्तामान घट जाता अपने खुद जा कर आकर के वहां से समान लेकर के डिली विभाग से आ करके और अपने गाओ में अधिली लगाने का का मैं किए अभी एक महिना पहले यहां पराश् पहले यहां पर बिजली नहीं आई थे कितना दिन पहले यहां बिजली आई मेरा यह अनभू रहा कि अगर गरामीन कीशी भी समस्यक्त के समधान के लिए तक पर रहे तो समधान में शित्ति होता है मैं एतिम जफर इकबाल इंडिया अनहट के लिए हूँ